हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मॉबाइल में वाटस अप बिजनेश जो है डेटा ओन होने के बाद भी यहाँ पर काम नहीं करते हैं यहाँ पर आपके मॉबाइल में मैसेज नहीं आ रहा है या तो फिर यह जो है ओपन ही नहीं होता है तो इस प्रॉबलम को आप लोग यहां पर कैसे टिक करेंगे तो इसके बारे में मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आप सभी को बताता हूं कि कैसे आप लोग यहां पर इस प्रॉबलम को सावब करेंगे तो यहां पर आपको जो है इस प्रॉबलम को सावब करने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर प्लेस्टों में जाके जो WhatsApp बिजनेस है आप लोग यहाँ पर उसको अपडेट कर लिजिए अपडेट करने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में Internet Connection को चेक कर लिए नहीं क्योंकि अगर आपके मोबाइल में Internet Connection नहीं रहेगा तो ये जो है काम नहीं करेगा तो आप लोग एक बार internet connection को check कर लिजे हो सकता है कि आपके mobile में internet ना हो तो इसके वज़ाँ से ये problem आ रहा है ओके तो check कर लिजे अगर फिर भी problem आता है तो आप लोग यहाँ पर एक बार WhatsApp business को close करे यानि कि बंद करे और दोबारा से उसको open करके यहाँ पर आप लोग देख लिजे तो ऐसा करने से भी problem यहाँ पर solve हो जाती है और जो है कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तो यहाँ पर जो WhatsApp business है उसमें server down कभी problem आता है तो यह बहुत situation इसका कम रहता होने का बठ हो जाता है कभी-कभी तो यह कुछ time के लिए कुछ time के लिए यहाँ पर बंद हो जाता है और बाद में चलू हो जाता है तो ऐसे मैं आपको जो है 2-3 गंटे wait कर लेना है और उसके बाद आपकी problem solve हो जाएगी तो यहाँ पर मैं आपको एक और setting करके बता देता हूँ जिसके बाद यहाँ पर आपकी problem solve हो सकती है तो इसके लिए आपको जो है setting को open करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर application में आना है application में आने के बाद यहाँ पर आपको all application पर click करना है और उसके बाद फिर यहाँ पर आपको search bar में इस तरीके से WhatsApp बिजनेश सर्च करना है तो WhatsApp बिजनेश सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको storage में जाके clear catching कर देना है clear catching करने के बाद दोस्तो आपकी problem यहाँ पर 100% solve हो जाएगी तो चलिए मिलते है ने इस्ट वीडियो में